बाबा भुले नात को प्रसंद करने के लिए आप भी सोमवार का वरत कर रहे हैं, तो शिव वरत कथा को पढ़कर या सुनकर इस उपवास को पूर्ण करें। सोमवार वरत की विधी, नारद पुरान के अनुसार सोमवार वरत में व्यक्ती को प्राता स्नान करके शिव जी को जल और बेल पत्र चड़ाना चाहिए तथा शिव गौरी की पूजा करनी चाहिए, शिव पूजन के बाद सोमवार वरत कथा सुननी चाहिए, इसके बाद केव प्रति सोम्वार व्रत इन सभी व्रतों के लिए एक ही विधी होटी है वरत कथा एक सम्य की बात है किसी नगर में एक सा हुकार रहता था उसके घर में धनकी कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वह बहुत दुखी था पुत्र प्राप्ती के लिए वह प्रत्येक सोमवार व्रत रखता था और पूरी श्रद्धा के साथ शिव मंदिर जाकर भगवान शिव और पार्वती जी की पूजा करता था इधर साहुकार और उसकी पतनी भूखे प्यासे रहकर बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रण कर रखा था कि यदी उन्हें अपने बेटे की मृत्यु का समाचार मिला तो वह भी प्रां त्याग देंगे परंतु अपने बेटे के जीवित होने का समाचार पाकर वह बहत प्रसन हुए। उसी राद भगवान शिव ने व्यापारी के स्वापन में आकर कहा है श्रेश्ठी मैंने तेरे सोमवार के वरत करने और वरत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरे पुत्र को लंबी अयुप्रदान की है इसी प्रकार जो कोई सोमवार वरत करता है या कथा सुनता और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त मनोकामनाय पूर्ण होती है श्री शिवाय नमस्तो भ्यम